नमस्कार सभी anganwadi बहनों का आज के इस नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं रितेश कुमार आज आप सभी anganwadi बहनों को बताने वाला हूं कि poshan tracker ऐप में नए अपडेट आ चुके हैं। जी हां, आज 2 अक्टूबर है, गांधी जयंती के दिन poshan tracker ऐप में तीन बड़े बड़े अपडेट आए हुए हैं, जो कि ये अपडेट काफ़ी अच्छे हैं। तो आप सभी लोग इस वीडियो में बने रहिए, वीडियो को कंप्लीट देखिए, जिससे कि आज इस poshan tracker में जो अपडेट आए हैं उसके बारे में आप सभी को पता चल सके, जो कि इसके पहले ये अपडेट कभी नहीं आए थे। इसमें आपको सभी जानकारी स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं, तो आप सभी लोग इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और साथ ही साथ जो लोग भी हमारे चैनल पर अभी तक नहीं जुड़े हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बेल नोटिफिकेशन ज़रूर दबा लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो जैसे कि हम लोग poshan tracker ऐप जैसे ही ओपन करते हैं, ओपन करने के बाद देखिए इस प्रकार के जो ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे। जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख पाएंगे कि यहाँ पे एक पॉपअप खुल के आ रहा है, जिस पॉपअप में आपको अपडेट करने के लिए ऑप्शन मांग रहा है। तो आप लोगों को क्या करना है, सिंपली आप जैसे ही poshan tracker ऐप खोलेंगे तो वहाँ से भी अपडेट कर सकते हैं। नहीं तो आपको क्या करना होगा, जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ, सभी के मोबाइल में प्ले स्टोर होता है। तो देखिए मैंने यहाँ पे प्ले स्टोर ओपन कर लिया है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद सिंपली आपको क्या करना है कि यहाँ पे आपको लिखना है poshan tracker, तो उसको हम लोग क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे आपसे अपडेट करने का ऑप्शन दिया गया है, आप यहाँ से अपडेट कर सकते हैं। देखिए नया क्या जुड़ा हुआ है, तीन नए अपडेट क्या आए हुए हैं। आप लोग यहाँ पे क्लिक कीजिएगा, जो व्हाट्स न्यू का ऑप्शन दिखा रहा है, जैसे कि यहाँ व्हाट्स न्यू में आप लोग इसको ओपन कीजिएगा। तो ओपन करने के बाद देखिए यहाँ पे क्या क्या दिखा रहा है, तीन नए बड़े बड़े अपडेट आए हैं जो कि मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए हम लोग यहाँ से पहले अपडेट कर लेते हैं। जैसे कि हमने यहाँ पे अपडेट के वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद थोड़ा सा ये टाइम लेगा, जिसके बाद ये अपडेट हो जाएगा। यहाँ पे मैं सिंपली इसको ओपन कर ले रहा हूँ। ओपन करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे जो अपडेट आ चुका है वो 8.1 का अपडेट आ चुका है। पहले जो अपडेट था वो है 8.0 और ये नया वाला अपडेट है 8.1। जैसे कि पहला अपडेट ही आपको यहीं से शुरुआत करनी है। जैसे कि हम लोग अपना मोबाइल नंबर और एम पिन डाल के हम लोग लॉगिन हो रहे थे तो वो उसमें नेट की ज़रूरत पड़ती थी, लेकिन पहले अपडेट में आपको बता दूं कि अब आपको नेट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, यानी कि आपका जो डाटा है, डाटा ऑफलाइन होने पर भी आप यहाँ पे लॉगिन कर सकते हैं। जैसे कि पहले अपडेट ये था कि हम लोग मोबाइल नंबर और एम पिन डाल के नेट जब तक उसका ऑन नहीं करते थे हम लोग लॉगिन नहीं कर पाते थे। लेकिन अब आप क्या करेंगे, आप यहाँ से इसको नेट ऑफ कर देंगे और नेट ऑफ करने के बाद हम लोग अपना मोबाइल नंबर और एम पिन डाल के लॉगिन हो सकते हैं। जी हाँ, एक, एक ये बड़ी अपडेट है जो कि मुझे ये अपडेट काफ़ी अच्छी लगी। आपको ये अपडेट कैसा लगा हमें कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो बने रहिए वीडियो में, अभी दो अपडेट और भी आपको बताने हैं। तो जैसे कि हम लोग यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डाल के लॉगिन होते हैं और आपको दिखाते हैं।
तो देख सकते हैं मैंने यहाँ पे मोबाइल नंबर और एम पिन डाल लिया है और यहाँ पे हमने अपना नेट ऑफ कर लिया है। नेट ऑफ करने के बाद यहाँ पे हम लॉगिन होंगे। जैसे कि मैं आपको बता दूं, आपको एक बार नेट ऑन करके लॉगिन होना है, उसके बाद आप जब भी लॉगिन करेंगे तो आप बिना नेट के ही लॉगिन हो जाएंगे। तो चलिए यहाँ पे सिंपली हम लॉगिन वाले पे क्लिक करते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे मेरा नेट ऑफ है और हम लॉगिन हो चुके हैं। तो ये रही पहली अपडेट, जो कि ये अपडेट बहुत ही अच्छी है। और जैसे कि मैंने यहाँ पे लॉगिन कर लिया है, लॉगिन करने के बाद अब आपको मैं यहाँ पे दूसरा, दूसरा अपडेट बताने वाला हूँ, जो कि यहाँ बेनिफिशरी रजिस्ट्रेशन में हम लोग ओपन करेंगे। बेनिफिशरी रजिस्ट्रेशन को जैसे ही हम लोग ओपन करेंगे, यहाँ पे किसी भी लाभार्थी में कोई भी वर्क हम लोग नहीं कर पाएंगे जब तक हम लोग का नेट ऑन नहीं होगा। यानी कि जो नेट है वो ऑन होगा तभी हम लोग इसमें कोई भी कार्य कर पाएंगे। लेकिन एक बात और, यहाँ पे जो दैनिक ट्रैकिंग का ऑप्शन है, ये हम लोग बिना नेट के ही इसमें वर्क कर सकते हैं। तो देखिए मैं यहाँ पे दैनिक ट्रैकिंग का ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपका जो भी हाजिरी है, अटेंडेंस है, वो आप बिना नेट के ही यहाँ पे वो अपना हाजिरी अटेंडेंस बना सकते हैं। ये रही आपकी दूसरी अपडेट, जो कि ये अपडेट भी काफ़ी अच्छी है, जिससे कि हम लोग का नेट नहीं रहने पर भी हम अपना हाजिरी इसमें बना सकते हैं। तो देखिए अब मैं जो आपको तीसरा अपडेट बताने वाला हूं, उस अपडेट को आप लोग ध्यान से सुनिएगा कि ये अपडेट क्या है। जैसे कि आप यहाँ पे देख पाएंगे कि ये जो ब्लैक अक्षरों में आपको यहाँ पे दिखाई दिखा रहा है, offline mode can store latest three days data only. तो जो आपका डाटा ऑफलाइन में कार्य किए हुए रहेंगे वो डाटा स्टोर रहेगा तीन दिनों के लिए। तीन दिनों के तक आपको ये डाटा ऑफलाइन काम कर सकते हैं, चाहे वो हाजिरी बनाना हो या फिर आप लॉगिन कर रहे हैं तो उसके लिए ये डाटा तीन दिनों तक स्टोर रहेगा। नेट ऑन करके आपको सभी डाटा को एक बार अपडेट कर लेना है। जैसे कि यहाँ पे मैं इस डाटा को ऑन कर रहा हूँ। डाटा ऑन करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं यू आर ऑनलाइन नाउ, इस ऐसा मैसेज आएगा, जैसे कि यहाँ पे दिखाएगा कि अब आप ऑनलाइन हो चुके हैं और कोई भी कार्य कर सकते हैं। तो ये रही आज की तीन नई अपडेट जिसके बारे में मैंने आपको बता दिया है। ये तीनों अपडेट काफ़ी अच्छे हैं, इसलिए आप लोग इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। तो आज का ये वीडियो आप सभी को कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि तीनों अपडेट में से आपको कौन से अपडेट अच्छे लगे। तो मिलते हैं आप सभी से फिर नए वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।